हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का मारे यूट्यूब चैनल पे और आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं मारुती इगनीस की इगनीस का यह वेरियंट है जैटा टॉप से नीचे वाला वेरियंट आता है काफी अच्छे फीचर्स इसमें हमें देखने को मिल जाएंगे और ब्लैक एडिशन में यह काफी अच्छा देखने को मिल ला है अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करने और वेल आइकन प्रेस करने जिससे कियाने वाली सभी वीडियो की नॉटिफिकेशन आप तक पोचे इस वीडियो के अंदर मैं इसके सारे फीचर्स और प्राइस आपको बताऊंगा तो वीडियो को सुरूर सागर तक जरूर देखना सबसे पहले अगर बात करें इसके इंजन की तो इसमें 1197 CC चार सिलेंडर इंजन आपको देखने को मिल जाएगा जो की मैक्सिमम पावर 81.80 BHP पावर जेनरेट करता है 6000 RPM पर वहीपर टॉर्क 113 नम पावर जेनरेट करता है इसके dimension और capacity की तो length इसकार की आपको 3700 मिलती है width 1690 मिलती है और height 1595 मिलती है और wheelbase 2435 मिलेगे इस कार के अंदर जो वजन है वो 840 KG के something आपको देखने को मिलेगा फाइब डॉर इसमें आपको मिल जाते हैं पीछे का लुक आप देखी रहें कितना शांदाल लुक हमें देखने को मिल जाता है तो यह सारी profile है तो इस हिस आप से देखा जाए तो car काफी बड़ी है price काफी कम है फीचर काफी जादा है तो यह सारी चीज़े हैं फ्रेंट में आपको सुजूगी का logo with chrome के साथ में आपको देखने को मिल जाएगा chrome यहाँ पर हमें देखने को मिल जाती है halogen light मिलती है indicator मिलता है यह कुछ इस type से आप देख सकते हैं और नीचे की साइड में fog lamp मिल जाते हैं जो accessory का part है आप इसको अलग से लगवा सकते हैं फ्रेंट में आपको different color का यहाँ पर bumper आपको देखने को मिल जाता है कुछ इस type से नीचे के देखने हैं तो ground clearance काफी अच्छा है 180 mm के something ground clearance आपको देखने को मिल जाता है और यहीं पर हम देखते हैं उपर की side में तो bumper भी मिल जाते हैं और इसके wheel size की अगर बात करें तो 15 inch का wheel size हमें देखने को यहाँ पर मिल जाता है सुजूगी का logo front में disc brake तो यह चीज है यह उपर देख रहे हैं तो दो wiper आपको मिल जाते हैं तो सारी चीज़े अच्छी मिलती हैं ORVM पर indicator मिल जाता है यह chrome का part यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अलग से लगा हुआ है यह भी accessory का part है door visor लगे हूँ उपर की side में देखेंगे तो roof rail यह कुछ इस type से आपको देखने को मिल जाएंगी antenna मिल जाता है spoiler मिल जाता है यहाँ पर और यहाँ पर यह देखा जाए तो सारे features काफी अच्छे मिलते हैं इसकी बनावट को सुन्दर बनाते हैं तो यह सारी चीज़े gliding मिल जाती है और यहाँ पर chrome का part लगा हुआ है accessory का keyless entry के साथ में entry हो जाती है और यहाँ पर dual tone में पूरा gate आपको देखने को मिल जाएगा कुछ इस type से black and white का combination काफी अच्छा है handy मिलता है यहाँ पर chrome वाला open करने का option मिल जाता है power window चारों मिल जाती है और यहाँ पर ORVM set करने का option मिल जाता है speaker भी मिल जाता है कुछ space मिलता है twitter मिल जाता है तो यह सारी चीजे इस car के अंदर मिलती है आप देखेंगे तो seat है काफी अच्छी है height adjustable seat तो नहीं मिलती इसमें इस से top variant में मिलती है fuel tank open करने का option hood open करने का option यहाँ पर push start button और यह light को set करने का option यहाँ पर आपको cruise control और AC vent मिल जाता है कुछ इस type से तो यह सारी चीजे काफी अच्छी है और अंदर की side में भी देखेंगे तो सभी seat ओपर seat belt आपको मिल जाती है headrest मिल जाता है और यहाँ पर इसके meter को देखें तो कुछ इस type से पूरा system यहाँ पर देखने को मिलता है steering पर Suzuki का logo मिल जाता है यहाँ पर music control मिल जाता है call connect disconnect करने का option मिल जाता है Bluetooth का और यहाँ पर आपको AC band और 7 inch का touch screen system मिलता है navigation मिल जाता है AC band मिल जाते है glove box मिल जाता है और dual tone में पूरा apt dashboard देखी रहे हैं कितना शांदार दिखता है यहाँ से 4 indicator को एक साथ जला सकते हैं और यहाँ पर देखेंगे तो AC और heater का option मिल जाता है अपने आवश्यक्ता नुसार आप set कर सकते हैं manual तरीके से AC को और heater को भी और नीचे की side में देखेंगे तो यहाँ पर आपको charging का option 12 volt वाला मिल जाता है और USB connect कर सकते हैं और यहाँ पर कुछ space, cup holder और gear lever कुछ इस type से यहाँ पर hand brake और seat bed connect करने का option मिलता है यहाँ पर देखेंगे तो mirror manual है और यहाँ पर light हैं तो आप जला सकते हैं reading lamp और यह जो sun visor sun visor पर आपको mirror और handle मिल जाता है इधर mirror नहीं मिलता तो यह सारी चीजें आपको देखने को मिल जाती है यह सारी features मिल जाते हैं अगनीस के अंदर अब हम दूसरी तरफ चलते हैं gate पर और वहाँ पर देखते हैं हमें और क्या features मिलते हैं co driver side वाले gate पर तो कुछ इस type से पूरा simple gate मिल जाता है एक power window का एक option मिलता है बस यह सारी चीजें मिल जाती है बाकी speaker, tweeter वो तो रहे गई और यहाँ पर आप देखेंगे तो airbag मिल जाता है और कुछ इस type से देखते हैं तो अंदर की side में काफी space हमें देखने को मिलता है पिल्कुस simple cave in आपको देखने को मिल जाएक और यहाँ पर dual tone का जो option अंदर देखने को मिलता है तो इस car के interior को और ज़्यादा best बनाता है यहाँ पर power window का एक option मिल जाता है dual tone में यहाँ पर भी work आता है कुछ space और यह कुछ इस type से सारी चीज़ें मिल जाती है जैसे bottle holder है speaker है यह सारी चीज़ें मिलती है यहाँ पर आप देख रहे हैं तो कुछ इस type से पूरा पीछे की profile आपको देखने को मिल रही है और यहाँ पर आपके headrest मिल जाते हैं पीछे की side में देखेंगे तो parcel tray भी इसमें मिल जाती है space की बात करें तो आप देख लीज़े space कितना ज़्यादा है इस कार के अंदर तो space की कोई कमी नहीं है मारूती की किसी भी कार में कोई कमी नहीं होती स्पेस की तो space नेकसा के अंदर भर भर कर आपको देखने को मिलेगा अगर बात करें इसके safety फीचर की तो ABA system, central locking, power door lock, chair safety door lock, anti-thip, pallarum, दो airbag इसमें मिलते हैं, seat belt warning और इसमें आपको engine employser और इसमें crush sensor, engine check warning, EBD, electronic stable control, speed alert, speed sensing, auto door lock जैसे function आपको मिलते हैं और hill assist भी function इसमें मिल जाएगा, तो function काफी अच्छे मिलते हैं, यहाँ पर देखेंगे तो drum brake मिलेंगे, पीछे की side में, Suzuki का logo आपको alloy पर मिल जाता है, यहाँ पर आपका fuel tank आजाता है, जो आपको लगबग लगबग मिलता है, 32 लिटर का light है कुछ इस type से, और Ignis यहाँ पर लिखा हुआ है, Suzuki का logo है, Chrome का यह part लगा हुआ है, और यह देखेंगे, तो byper, यहाँ पर defogger, यहाँ पर light और यहाँ पर spoiler, तो यह सारी चीज़े मिलती हैं, और parking sensor भी मिल जाते हैं, यह और camera आपका accessory का part है, कुछ इस type से, यह लगा हुआ है, और यहाँ पर देखेंगे, तो काफी अच्छा, reflector lights हैं, और यह parking sensor, आपको मिलते ही हैं, चार parking sensor, तो यह सारी चीज़ें इसमें आपको मिलेंगी, ground clearance आप देख रहे हैं, कितना clear हमें देखने को मिल ला है, तो यह सारी चीज़ें मिलता ही हैं, और boot space इसमें काफी बड़ा, 260 लिटर का मिल जाता है, तो यह एक अच्छा option है, कि boot space इस कार के अंदर ज़्यादा बड़ा मिल जाता है, तो मेरे इसाब से तो भाई, पूरी profile बिलकुल perfect है, आप बता सकते हैं, comment करके, कि यह कार आपको कैसी लगी, तो यह सारी चीज़ें, मैंने सारी चीज़ें आपको जाला तर बता दी हैं, अगर आपको कुछ पूछना है, तो comment कर सकते हैं, मैं comment का जवाब आपको दे दूँगा, अब सबसे main चीज़ आती है, कि इस कार के पैसे कितने हैं भाई, तो इस कार के जो एक्शोरूम कीमत आपको देखने को मिलेगी, वो 6,96,000 रुपे के something आपको देखने को मिलेगी, तो ये सारी चीज़े हैं, अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरू करें, मिलते हैं नेक्स वीडियो में बहुत जल,